हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास फर्स्ट का लेसन नंबर 16 Witty Birbal, चतुर बीरबल या हाजिर जवाबी Birbal. Students, this lesson is about the witty minister Birbal. ये लेसन जो है एक चतुर मंत्री के बारे में है जिसका नाम क्या है? Birbal. One of the nine gems of Mughal emperor Akbar,
जो मुगल दरबार के नौ रत्नों में से एक था।
This was a saying that there was not a question of which Birbal has no answer. ऐसा कहा जाता है कि ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं था जिसका आंसर बीरबल को ना पता हो। Let us read the story and see how Birbal used words. चलिए let us, तो चलो story पढ़ते हैं, story स्टार्ट करते हैं कि एंड सी और देखते हैं how Birbal used word in a clever way. किस तरह से बीरबल अपने वर्ड्स को, अपने शब्दों को बहुत ही चतुराई से यूज करता था to make emperor Akbar laugh, Akbar को खुश करने के लिए। And rewarded for him for his intelligence, और जिस और अकबर जो है खुश होकर किस तरह से उसे इनाम देता था उसकी बुद्धिमत्ता के लिए। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन लेसन स्टार्ट करने से पहले स्टूडेंट्स मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें। आपकी स्क्रीन पर जो रेड कलर का बटन दिखाई दे रहा है उसे प्रेस करें, साथ में बेल आइकन दबाइए। इसका बेनिफिट ये होगा कि जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करती हूँ तो सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। One night, Akbar the Mughal emperor was standing on the roof of his palace with his vice minister Birbal. एक रात को मुगल शासक, एम्परर मीन्स क्या होता है? शासक, मुगल शासक कौन? अकबर। एक रात मुगल शासक अकबर वाज स्टैंडिंग, खड़ा था, कहां पर? ऑन द रूफ, छत पर। किसकी छत पे? ऑफ his palace, अपने महल की छत पर। विद हिज वाइस मिनिस्टर, अपने वाइस मीन्स क्या होता है? बुद्धिमान, अपने बुद्धिमान मंत्री कौन से? बीरबल के साथ। के एक बार मुगल शासक अकबर अपने मंत्री के साथ, अपने बुद्धिमान मंत्री के साथ अपने महल की छत पर खड़े थे। ही लुक्ड अप, उस, उन्होंने ऊपर देखा, and saw many shining stars spread across the night sky. उसने ऊपर देखा तो क्या देखा कि आसमान में, रात्रि के आसमान में बहुत सारे टिमटिमाते हुए या चमकीले तारे फैले हुए हैं। स्प्रेड मीन्स फैले हुए हैं। Birbal, can you tell me the exact number of stars in the sky? Asked Akbar. Akbar ने पूछा, आस्क मतलब पूछा अकबर ने, ओके, अकबर ने पूछा कि Birbal, can you tell me, क्या तुम मुझे बता सकते हो the exact number of stars in the sky, कि आसमान में जो स्टार्स हैं उनके एग्जैक्ट नंबर, सटीक आंसर, सटीक नंबर उसके बता सकते हो कि आसमान में कितने तारे हैं?
Yes my lord, replied the clever Birbal. Clever Birbal, clever क्या होता है? चतुर। चतुर बीरबल ने उत्तर दिया, रिप्लाइड मीन्स उत्तर दिया। तो चतुर बीरबल ने उत्तर दिया, yes my lord, as many as the hair on a horse tail. तो बीरबल ने क्या उत्तर दिया जब उसने क्वेश्चन पुटअप किया कि क्या तुम बता सकते हो कि आसमान में कितने तारे हैं, तो बीरबल देखिए क्या आंसर दे रहा है बहुत ही चतुराई से। वो क्या कह रहा है?
यस माय लॉर्ड, आसमान में उतने तारे हैं जितने की एक हॉर्स की टेल में बाल होते हैं।
Akbar thought for a while and said, Akbar ने कुछ समय सोचा और कहा, but Birbal, the hair on the tail of a horse can not be counted. लेकिन बीरबल, देखिए अकबर ने क्या किया, अकबर ने कुछ देर सोचा और कहा कि लेकिन बीरबल, जो हॉर्स के टेल में जो बाल होते हैं, घोड़े की पूंछ में बाल, तो वो गिने नहीं जा सकते। They are uncountable. Uncountable means अनगिनत, वे तो अनगिनत हैं। यस जहांपनाह, so are the stars, said the witty minister. अब जो बुद्धिमान मंत्री था बीरबल, उसने क्या कहा कि यस जहांपनाह, बिल्कुल वैसे ही तारे हैं। अब जो है देखिए इसका कहने का मतलब क्या था कि जिस तरह से हॉर्स की टेल के जो बाल हैं, हेयर है, वो नहीं काउंट हो सकते, तो बिल्कुल वैसे ही आसमान में जितने भी तारे हैं वो भी अनगिनत है, उनको भी नहीं गिना जा सकता। The emperor was very happy with Birbal's witty answer. और जो शासक था, राजा था, वो बीरबल के चतुराईपूर्ण आंसर से, जिस चतुराई से उसने उनके क्वेश्चन का आंसर दिया, उससे बहुत ही खुश हुआ। He gave him a reward. Reward means क्या होता है? इनाम। फॉर हिज इंटेलिजेंस, उसकी बुद्धिमत्ता के लिए। इंटेलिजेंस मीन्स बुद्धिमत्ता। तो उसने, राजा ने उसकी बुद्धिमत्ता के लिए उसे इनाम दिया। तो स्टूडेंट्स, ये हुई आपकी story lesson number 16 Witty Birbal. अब हम देख, नेक्स्ट देखते हैं इसके word meaning. Emperor, emperor means a king, the ruler of an empire. किसी भी राज्य का एक शासक, इट मीन्स शासक और राजा। स्प्रेड, स्प्रेड मीन्स होता है फैला हुआ। Exact, exact means accurate, accurate it means सटीक। क्लेवर, विटी इट मीन्स चतुर। Uncountable it means that can not be counted, जिन्हें गिना नहीं जा सकता, इट मीन्स अनगिनत। रिवार्ड, रिवार्ड मीन्स प्राइज, इनाम। तो ये हुई आपकी वर्ड मीनिंग स्टूडेंट्स। अब हम देखते हैं इसका next part, comprehension.
Part A में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए गए हैं, जिसमें तीन ऑप्शन हैं। तीन ऑप्शन में से एक ऑप्शन राइट है और आपको राइट ऑप्शन पर टिक करना है। के
फर्स्ट सेंटेंस देखिए, बीरबल वाज वेरी, बीरबल बहुत ही क्या था? ऑनेस्ट, ईमानदार, क्लेवर, चतुर, ओल्ड, बूढ़ा। तो इसमें राइट ऑप्शन क्या आएगा? Option B clever. Birbal was very clever, Birbal बहुत ही चतुर था। सेकंड देखिए, can you tell me the exact number of dash in the sky. क्या तुम मुझे स-, अ, आसमान में सही संख्या बता सकते हो? किसकी? स्टार्स की, तारों की, प्लैनेट्स, ग्रहों की, या काइट्स, पतंग की। तो इसमें राइट ऑप्शन क्या आएगा? ऑप्शन ए स्टार्स। जब राजा अकबर ने आसमान में ऊपर देखा तो उसने यही क्वेश्चन किया था ना कि आसमान में तारे, तारे फैले हुए हैं, क्या कि तुम मुझे बता सकते हो कि आसमान में कितने तारे हैं? तो इसमें क्या आएगा? Option A stars. थर्ड देखिए, the emperor was very, emperor बहुत ही क्या हुआ? सैड, उदास हुआ, अनहैप्पी, ना खुश हुआ, या हैप्पी, खुश हुआ। तो उसके आंसर से जब बीरबल ने आंसर दिया था अकबर को तो राजा जो था बहुत ही हैप्पी हुआ था, बहुत ही खुश हुआ था उसके आंसर से। नंबर बी पार्ट देखिए, tick for the right and cross for the wrong statement. सही स्टेटमेंट के लिए टिक करना है और रॉन्ग स्टेटमेंट के लिए क्रॉस करना है। ओके, फर्स्ट सेंटेंस देखिए, ही लुक्ड अप, उसने ऊपर देखा, and saw many shining star, और क्या देखा? देखा क्या? मैनी शाइनिंग स्टार, बहुत से चमकदार तारे, स्प्रेड, फैले हुए, अक्रॉस द नाइट स्काई, रात्रि के आसमान में। ठीक है, उनने जब ऊपर देखा तो रात्रि के आसमान में बहुत सा, बहुत सारे चमकदार तारे देखे थे। तो ये आंसर, ये स्टेटमेंट क्या है? राइट। सेकंड देखिए, yes my lord replied the Akbar. क्या ये आन-, रिप-, जो उत्तर अकबर ने दिया था, यस माय लॉर्ड, क्या अकबर ने कहा था कि यस माय लॉर्ड? तो ये स्टेटमेंट स्टूडेंट्स देखिए रॉन्ग है, क्योंकि अकबर ने नहीं कहा था यस माय लॉर्ड, किसने कहा था? बीरबल ने, अकबर के मंत्री ने कहा था। तो इसमें ये स्टेटमेंट क्या हुआ? रॉन्ग। थर्ड देखिए, as many as the hair on the on a horse tail. तो बीरबल ने आंसर जब दिया था, क्या आंसर दिया था कि, अ, आसमान में उतने ही तारे हैं जितने कि एक हॉर्स की टेल में, अ, बाल हैं। तो ये स्टेटमेंट क्या है? राइट। बीरबल ने यही एग्जाम्पल दिया था। नंबर फोर देखिए, the emperor was very sad with Birbal's answer. राजा जो था, अकबर जो राजा था, वो बीरबल के आंसर से बहुत ही उदास हो गया था। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, वो उदास नहीं हुआ था, वो उसके आंसर से बहुत ही खुश हुआ था। तो चलिए अब हम करते हैं इसका next part C, filling the blanks with suitable word. यहाँ नीचे आपको बॉक्स में कुछ ऑप्शन दे रखे हैं और आपको नीचे इनको सही वर्ड जो है चूज करके इन फिलअप्स में फिल करना है। एक बार हम इनके मीनिंग देख लेते हैं। रिवार्ड, रिवार्ड मीन्स क्या होता है? इनाम। अनकाउंटेबल, अनगिनत। स्टैंडिंग, खड़े हुए थे। वाहिल, के दौरान। ओके, या फिर वाइल का मतलब होता है टाइम के लिए भी यूज कर सकते हैं। फर्स्ट फिलअप देखिए, one night Akbar the Mughal emperor, एक रात अकबर, कौन अकबर? मुगल एम्परर, मुगल राजा, was dash on the roof of his palace, अपनी छत पर, अपने महल की छत पर क्या कर रहा था? रिवार्ड, इनाम कर रहा था, अनकाउंटेबल अनगिनत, या स्टैंडिंग खड़ा हुआ था। तो इसमें क्या ऑप्शन आएगा? Standing. Okay, one night Akbar the Mughal emperor was standing on, on the roof of his palace. Second देखिए, अकबर थॉट फॉर ए, अकबर ने सोचा के लिए, डैश एंड सेड और कहा, किसके लिए सोचा? रिवार्ड, इनाम के लिए सोचा, या अनकाउंटेबल अनगिनत, या स्टैंडिंग खड़ा खड़े हुए, या वाहिल के लिए। तो इसमें देखिए फॉर ए वाहिल कुछ समय के लिए, फॉर ए वाइल मीन्स होता है कुछ समय के लिए। ओके, अकबर ने कुछ समय के लिए क्या किया? सोचा और कहा। तो इसमें राइट ऑप्शन क्या आएगा? वाहिल। सेकंड थर्ड नंबर देखिए, दे आर डैश, वे क्या है? अनकाउंटेबल, अनगिनत है। क्या अनगिनत है? तारे। नंबर फोर देखिए, he gave him, he gave, gave means होता है दिया, हिम उसे क्या दिया, उसने उसे क्या दिया? रिवार्ड, इनाम, इनाम दिया फॉर हिज इंटेलिजेंस, उसकी बुद्धिमत्ता के लिए। ओके, तो ये हुए आपके फिलअप्स। अब हम स्टूडेंट्स देखते हैं इसका नेक्स्ट पार्ट, question answer. देखिए आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, नीचे आपको कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं, आपको उनके आंसर लिखने हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, what did Akbar wanted to know from Birbal? Akbar Birbal से क्या जानना चाहता था? क्या जानना चाहता था? देखिए अकबर वांटेड टू नो, जानना चाहता था क्या? द एग्जैक्ट नंबर ऑफ, सही संख्या किसकी? द स्टार्स, तारों की, किससे? फ्रॉम बीरबल, के बीरबल से। अकबर बीरबल से तारों की सही संख्या जानना चाहता था कि आकाश में कितने तारे हैं। नंबर सेकंड क्वेश्चन देखिए, what did Birbal say about the number of stars? Birbal ने क्या कहा किसके बारे में? अबाउट के बारे में, द नंबर ऑफ स्टार्स, तारों के बारे, तारों की संख्या के बारे में। अकबर ने तारों की संख्या के बारे में क्या कहा? आंसर देखिए, बीरबल रिप्लाइड, बीरबल ने उत्तर दिया, there are as many stars in the sky, आकाश में उतने तारे हैं जितने की क्या है, as hair on the horse tail, जितने की घोड़े के, घोड़े की टेल में बाल, घोड़े की पूंछ में बाल हैं। नंबर थर्ड देखिए, यस जहांपना, so are the stars who said these word.
ये शब्द किसने कहे थे कि यस जहांपना सो आर द स्टार, इतने ही तारे। तो किसने कहा था? या ये, ये लाइंस कही थी बीरबल ने। बीरबल सेड these word, ये वर्ड बीरबल ने कहे थे। जब बीरबल ने, अकबर ने क्वेश्चन किया था कि आसमान में कितने तारे हैं,
तो बीरबल ने कहा कि आसमान में उतने तारे हैं जितने कि एक घोड़े की पूंछ में बाल होते हैं।
तो राजा ने क्या कहा था कि ये तो अनकाउंटेबल है, इन्हें तो नहीं गिना जा सकता। तो बीरबल ने कहा था कि बिल्कुल वैसे ही तारों को भी हम नहीं गिन सकते। तो ये वर्ड्स थे बीरबल के। नंबर फोर क्वेश्चन देखिए, why did Akbar give Birbal a reward? Akbar ने बीरबल को इनाम क्यों दिया? Akbar gave Birbal a reward, Akbar ने बीरबल को इनाम दिया किस लिए? फॉर हिज इंटेलिजेंस, उसकी बुद्धिमत्ता के लिए। तो स्टूडेंट्स ये हुए आपके question answer. अब हम करते हैं इसका next part, grammar workshop. Grammar workshop में हमें टॉपिक दिया गया है यूज ऑफ कैन और कांट का। कैन मतलब क्या होता है? कोई काम जब हम कर सकते हैं, एबिलिटी को शो करने के लिए हम कैन का यूज करते हैं, और कांट का यूज जो काम हम नहीं कर सकते उसके लिए हम कांट यूज करते हैं। ओके, आई कैन स्विम, अगर आप तैर सकते हो तो आप लिखोगे कैन, अगर आपको तैरना नहीं आता तो आप लिख सकते हो कांट। ओके, तो अब हम करते हैं इसका part E, match and make correct sentence. यहाँ पे जो आपको इन वर्ड्स को मैच करना है और एक करेक्ट सेंटेंस बनाना है। ओके, आई कांट, अब देखिए किसका मैच करेगा, मैं नहीं कर सकता। क्या नहीं कर सकता? ड्राइव ए कार, गाड़ी नहीं चला सकता। ओके, तो इसको क्या करना है, राइट सेंटेंस बना के आपको इन इन लाइंस में फिल करना है। तो क्या होगा, I can't drive a car. Number second देखिए, माय फ्रेंड कैन, मेरा दोस्त कर सकता है। कैन मतलब होता है कोई काम कर सकना, कोई योग्यता होना किसी चीज की। माय फ्रेंड कैन कर सकता है क्या? प्ले फुटबॉल, मेरा फ्रेंड फुटबॉल खेल सकता है। तो इसको ऐसे लिखेंगे, my friend can play football, मेरा दोस्त, मेरा फ्रेंड फुटबॉल खेल सकता है। माई कैट कांट, मेरी बिल्ली नहीं कर सकती। क्या नहीं कर सकती? रन फास्ट, तेज नहीं भाग सकती। तो कैसे लिखेंगे इसे? My cat can't run fast, मेरी बिल्ली तेज नहीं भाग सकती। माई डॉग कैन, मेरा डॉग, मेरा कुत्ता कर सकता है क्या? बार्क लाउडली, जोर से भौंक सकता है। बार्क मीन होता है भौंकना। तो कैसे लिखोगे? My dog can bark loudly. के स्टूडेंट्स, ये हुए आपके यूज ऑफ कैन और कांट। अब आपको मैं ये बता दूं कि स्टूडेंट्स, जो काम हम कर सकते हैं, जो काम करने की आपके अंदर क्षमता होती है, तो उसके लिए हम लगाएंगे कैन, और जो काम हम नहीं कर सकते वहां लगाएंगे हम कांट। ओके, नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, part F, match and complete sentence one has done for you. अब ये देखिए इन, इनको आपको मैच करके एक सेंटेंस बनाना है। ओके, जैसे कि ये वो कैन और कांट वाला ही है, कुछ एग्जाम्पल हैं उसके, जैसे कि I dash tie my shoes laces. अब देखिए मैं अपने शू लेसेस बांध सकता हूँ, तो आप यहाँ पे क्या लगाओगे? कैन। अगर काम बांध सकते हो तो कैन, नहीं बांध सकते तो can't. I dash speak English, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम? कैन, मैं इंग्लिश बोल सकता हूं, तो आप यहाँ क्या लगाओगे? कैन। नंबर थर्ड देखिए, आई डैश स्केट, अगर आपको स्केट करनी आती है तो आप क्या कहोगे? कैन, और अगर नहीं आती तो आप कैन कांट लगाओगे। नंबर फोर देखिए, I dash ride a horse, I can't ride a horse. अगर आपको घुड़सवारी करनी आती है तो आप कैन लगाओगे। हॉर्स राइडिंग, घुड़सवारी मतलब हॉर्स राइडिंग, तो अगर आपको हॉर्स राइडिंग आती है तो कैन लगाओगे, नहीं आती तो कांट का यूज करोगे। ओके, तो स्टूडेंट्स ये हुआ आपका lesson number 16 Witty Birbal. I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। और इसके साथ ही हमारी जो क्लास फर्स्ट की इंग्लिश की बुक है इसके सभी लेसन कंप्लीट हुए। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.